हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Education Lover Bipin में आपका स्वागत है। मैं हूं विपिन कुमार। आज हम लोग ssc समान अध्ययन के प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। यह सभी प्रश्न एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उन्नीस सौ संतानवे से लेकर अब तक ssc ने जो भी प्रश्न पूछा है उन सारे प्रश्नों का संग्रह है। इस बुक में टोटल तेरह हज़ार पाँच सौ प्लस प्रश्न हैं, जो कि हम धीरे-धीरे सभी प्रश्नों को देखेंगे, पढ़ेंगे और समझेंगे। और यही प्रश्न बार-बार एग्जाम में रिपीट होता है, इसलिए एग्जाम के लिए यह बहुत इम्पोर्टेंट हो जाता है। आज हम लोग जिस चैप्टर का अध्ययन करेंगे वह है केमिस्ट्री, यानी केमिस्ट्री के पहले टाइप का अध्ययन करेंगे। इससे पहले हम लोग हिस्ट्री के सभी प्रश्नों को देख चुके हैं, उसके बाद फिजिक्स के सभी प्रश्नों को देख चुके हैं, सभी टाइप के प्रश्नों को देख चुके हैं। आज हम लोग केमिस्ट्री के टाइप नंबर वन से शुरुआत करेंगे और इसे भी दो चार दिन के अंदर पूरा कर लेंगे। उसके बाद बायो और इसी तरह हर एक सब्जेक्ट को पढ़ने का प्रयास करेंगे। जिस रफ्तार से हम लोग चल रहे हैं, ऐसा लगता है कि एक महीना के अंदर यह बुक कंप्लीट हो जाना चाहिए, क्योंकि प्रत्येक दिन टाइप वन एक एक टाइप का अध्ययन किया जाता है, जिसमें डेढ़ सौ से लेकर एक सौ से लेकर दो सौ तक के प्रश्नों, प्रश्न होते हैं। तो आज जिस टाइप का अध्ययन करेंगे वह टाइप वन होगा और इसमें टोटल एक सौ छः प्रश्न होंगे। देखिए, रसायन विज्ञान यानी केमिस्ट्री में टोटल दस सौ सत्तावन प्रश्न हैं, जो कि सात टाइप में बटा हुआ है। आज जिस टाइप का अध्ययन करेंगे टाइप वन है और टाइप वन में हम लोग परमाणु संरचना और विशेषता से संबंधित प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। इससे संबंधित जो भी प्रश्न बनते हैं और अभी तक बने हुए हैं, एग्जाम में पूछे गए हैं, बार-बार जो रिपीट हुए हैं, उन सारे प्रश्नों को देखते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, यहाँ हम ऑप्शन लगा सबका नहीं बोल पाएंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए आप पहले कॉपी कलम लीजिए और क्वेश्चन को देखिए और खुद से प्रयास करने का करने का प्रयास कीजिए तो ठीक रहेगा। चलिए, पहला प्रश्न है, जब ए दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्ष में होते हैं तो उनमें चक्रण कैसा होता है? जब दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्ष में होते हैं तो उनमें चक्रण कैसा होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा विपरीत चक्रण होता है।
कार्बन का परमाणु क्रमांक छः है, परमाणु भार बारह है। कार्बन के नाभिक में कितने प्रोटॉन होते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा कार्बन के नाभिक में छः प्रोटॉन होते हैं। किसी परमाणु के नाभिक में जितने प्रोटॉनों की संख्या होती है उसे ही परमाणु क्रमांक कहा जाता है। तो यहाँ पर देखिए परमाणु क्रमांक छः है तो इसलिए प्रोटॉनों की संख्या भी छः होगी। अगला प्रश्न है, परमाणु के न्यूक्लियस में पाए जाने वाले मूल कण कौन से हैं? परमाणु के न्यूक्लियस में कौन से कण पाए जाते हैं? तो परमाणु ये हुआ और ये न्यूक्लियस हुआ मान के लिए, तो इसमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉन रहते हैं और इसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन धनावेशित कण है जबकि न्यूट्रॉन आवेशहीन कण है। और इलेक्ट्रॉन के बारे में कहा जाए तो इलेक्ट्रॉन ऋण आवेशित कण होता है। इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन के द्वारा किया गया था। प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन या कहीं कहीं रदरफोर्ड दिया रहता है, तो गोल्डस्टीन या रदरफोर्ड के द्वारा किया गया था। और न्यूट्रॉन की खोज चैडविक के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, न्यूक्लियस की द्रव्यमान संख्या, क्वेश्चन नंबर चार, न्यूक्लियस की द्रव्यमान संख्या कभी उसके परमाणु क्रमांक से अधिक और कभी बराबर होती है, लेकिन कम कभी नहीं हो सकती है। देखिए ये न्यूक्लियस है, यानी ये परमाणु है और इसके ये नाभिक हैं, तो इसमें टोटल कौन कौन से तो ये रहते हैं, तो ये रहते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहता है। तो वही कहा गया है कि न्यूक्लियस की द्रव्यमान संख्या क्या होती है, तो कभी उसके परमाणु क्रमांक से अधिक और कभी उसके बराबर होती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब न्यूक्लियस में प्रोटॉन हो और न्यूट्रॉन हो तब यह परमाणु संख्या से अधिक हो जाता है। जब न्यूक्लियस में न्यूट्रॉन की संख्या नहीं होती है तो उस समय वह द्रव्यमान संख्या परमाणु संख्या के बराबर हो जाती है। जैसे हाइड्रोजन में होता है तो हाइड्रोजन में परमाणु संख्या एक है और उसका द्रव्यमान संख्या भी एक है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर पाँच, किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार निर्भर करता है उसके, किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार किस पर निर्भर करता है? तो इसका सही जवाब होगा न्यूक्लियस के चारों ओर घूम रहे इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर। किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार किस पर निर्भर करता है? तो न्यूक्लियस के चारों ओर घूम रहे इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर। न्यूक्लियस के चारों ओर इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रोटॉनों की संख्या से अधिक होगी तो वह कण ऋणावेशित कण कहा जाता है, जबकि ये इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रोटॉनों की संख्या से कम होगी तो उसे धनावेशित कण कहा जाता है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर छः, नाभिक यानी न्यूक्लियस के बिना एक परिपक्व स्थानाग्र कोशिका है, तो ये कैसी कोशिका है? तो लोहित कोशिका, ऑप्शन दो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है सात नंबर, किसी तत्व के समस्थानिकों के बीच अंतर किनकी भिन्न यानी अलग संख्या की उपस्थिति के कारण होता है? किसी तत्व के समस्थानिकों के बीच अंतर किनकी भिन्न संख्या की उपस्थिति के कारण होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा न्यूट्रॉन। देखिए समस्थानिक कहते किसको हैं? तो वैसी परमाणु जिसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या यानी सॉरी जिसमें क्या होता है कि परमाणु संख्या समान होती है जबकि उसका द्रव्यमान भिन्न होता है, और द्रव्यमान भिन्न तभी होगा जब न्यूट्रॉनों की संख्या में अंतर होगा, यानी न्यूट्रॉनों की संख्या अलग-अलग होंगे तभी परमाणु संख्या भिन्न हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, आणविक कक्षा का अभिन्यास किससे नियंत्रित होता है? आणविक कक्षा का अभिविन्यास किससे नियंत्रित होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा चुंबकीय क्वांटम संख्या। अगला, अगला प्रश्न है 106 तत्व की खोज किसने की थी? 106 तत्व की खोज किसके द्वारा किया गया था? सीबॉक, सीबॉर्ग के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 10, किस न्यूक्लियर कण में कोई द्रव्यमान और कोई आवेश नहीं होता है किंतु प्रचक्रण होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा न्यूट्रॉनों। न्यूट्रॉनों में कोई द्रव्यमान और कोई आवेश नहीं होता है। परमाणु तत्व संख्या 29 किससे संबंधित है? परमाणु तत्व संख्या 29 यह किससे संबंधित है? तो डी ब्लॉक से संबंधित है। डी ब्लॉक वैसे ब्लॉक को कहा जाता है जो संक्रमण तत्व होता है। इस आवर्त सारणी आप देखे होंगे, तो ये आवर्त सारणी है, तो ये दो ब्लॉक जो होते हैं शुरुआत में इसको एस ब्लॉक कहते हैं, और यहाँ से 12 से लेकर यहाँ तीन से लेकर बारह तक के जो समूह होते हैं उसे डी ब्लॉक कहा जाता है। उसके बाद यह पी ब्लॉक आता है और अंतिम में जो अठारहवां समूह होता है वो भी पी ब्लॉक के ही अंदर आते हैं, उसे अक्रिय गैस कहा जाता है। तो इसके बीच जो तत्व आते हैं उसे डी ब्लॉक तत्व कहा जाता है। इसमें प्रायः धातु ही होते हैं और ये संक्रमण धातु कहलाते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर बारह, पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? सही जवाब हो जाएगा डाल्टन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। मोमबत्ती का जलना या दहन डैश है। मोमबत्ती का जलना क्या है? तो मोमबत्ती जलता है तो उष्मा निकलता है, तो इसीलिए इसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या है जो एम सेल में मौजूद रह सकती है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा अठारह। और इसको कैसे निकालते हैं तो थोड़ा जान लीजिए। पहले होता है के सेल, उसके बाद एल, फिर एम और एन और इसी तरह। तो इसको निकालने के लिए टू एन स्क्वायर का फॉर्मूला लगाते हैं। ये के वन हुआ, ये एल दो हुआ और एम तीन और एन चार। तो देखिए एम सेल में पूछा गया है तो एम को यहाँ तीन रख, एन को जगह तीन रखते हैं, तो तीन दो गुना तीन का स्क्वायर, तो तीन का स्क्वायर नौ होता है और नौ दूनी अठारह हो जाता है। तो इस प्रकार एम सेल में अधिकतम अठारह तत्व को आप रख सकते हैं। अगला प्रश्न है, एक ऑक्सीजन परमाणु में दो परमाणु किससे बद्ध होते हैं? एक ऑक्सीजन परमाणु में दो परमाणु किससे बद्ध होते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा डबल बॉन्ड, यानी दोनों बंद डबल बॉन्ड से बंद होते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सोलह, विभिन्न तत्वों के परमाणुओं में होता है। विभिन्न तत्वों के परमाणुओं में भिन्न भिन्न परमाणु संख्या और भिन्न भिन्न संयोजी इलेक्ट्रॉन संख्या होती है। अगला प्रश्न है, धन आयन और ऋण आयन दोनों रूप में अवशोषित तत्व है। धन आयन और ऋण आयन दोनों रूपों में अवशोषित तत्व है नाइट्रोजन। न्यूक्लियनों को किन उपकरणों का मिश्र माना जाता है? न्यूक्लियनों को किन उपकरणों का मिश्र माना जाता है? इसका सही जवाब हो जाएगा क्वार्क।
एसटीपी पर गैस, एसटीपी पर गैस के एक मोल में कितने परमाणु होते हैं? तो ये एवोगाड्रो संख्या के बराबर परमाणु होते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा छः दशमलव जीरो दो तीन गुना दस पर पावर तेईस। जब दो परमाणुओं के बीच आबंध बनता है तो प्रणाली यानी समुदाय की ऊर्जा, समुदाय की ऊर्जा वैसी ही रहती है। जब दो परमाणुओं के बीच आबंध बनता है तो प्रणाली की ऊर्जा वैसी ही रहती है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, इस तत्व का परमाणु भार मानक के रूप में लिया जाता है। तो कौन सा वह तत्व है जिसका परमाणु भार मानक के रूप में लिया जाता है? सही जवाब हो जाएगा कार्बन। और ये ssc cgl मेंस सत्ताईस एक दो हज़ार तेरह में पूछा गया था। हाइड्रोजन के समस्थानिकों की संख्या, हाइड्रोजन की समस्थानिकों की संख्या कितनी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा तीन। हाइड्रोजन के समस्थानिक तीन है, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। और ट्राइटियम जो परमाणु ये समस्थानिक होते हैं, ये विद्युत सक्रिय समस्थानिक हैं हाइड्रोजन के। हीलियम परमाणु जब इलेक्ट्रॉन खोता है तो वह यह बनता है, वह क्या बनता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा धनात्मक हीलियम आयन। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्नलिखित किन कणों में कणीय तरंग की द्वि प्रकृति पाई जाती है? निम्नलिखित किन कणों में कणीय तरंग की द्वि प्रकृति पाई जाती है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा इलेक्ट्रॉन। निम्नलिखित में से किन दाता परमाणु नहीं है? निम्नलिखित में से कौन दाता परमाणु नहीं है? इसका सही जवाब हो जाएगा एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम दाता परमाणु नहीं है। जब किसी तत्व के परमाणु की एक से ज़्यादा द्रव्यमान संख्या होती है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहा जाता है आइसोटोप। किसी गैस का आणविक द्रव्यमान डैश होता है। किसी गैस का आणविक द्रव्यमान उसके वाष्प दाब से दोगुना होता है। इलेक्ट्रॉन का एंटीपार्टिकल क्या है? इलेक्ट्रॉन का एंटीपार्टिकल है पॉजिट्रॉन। निम्नलिखित में से कौन सी संक्रमण धातुओं की एक विशेषता नहीं है? संक्रमण धातुओं की विशेषता नहीं है, इलेक्ट्रॉन प्राप्त करने की प्रवृत्ति नहीं होती है इसमें। एथिलीन एक डैश अणु है। एथिलीन एक अध्रुवीय अणु है। अगला प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर इकतीस, समभारकों में डैश होता है। समभारकों में समान भार संख्याएं किंतु विभिन्न परमाणु संख्याएं होती हैं। किसी परमाणु के उच्चतम ऊर्जा स्तर में स्थित इलेक्ट्रॉन को कहा जाता है, उसे कहा जाता है संयोजकता इलेक्ट्रॉन्स। निम्नलिखित तत्वों में से किसकी परमाणु संख्या फ्लोरीन की तुलना में अधिक है? ऑप्शन है सोडियम, बेरिलियम, नाइट्रोजन या बोरॉन। तो इसका सही जवाब हो जाएगा सोडियम। इलेक्ट्रॉन डैश गति के केंद्र के चारों ओर घूमते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा कक्षा गति में केंद्र के चारों ओर घूमते हैं इलेक्ट्रॉन। दो परमाणुओं के बीच बंध की डैश प्रकृति अधिक होती है यदि उनकी विद्युत ऋणात्मकता का अंतर कम होता है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा सही सहसंयोजक। दो परमाणुओं के बीच बंध की सही सहसंयोजक प्रकृति अधिक होती है यदि उनकी विद्युत ऋणात्मकता का अंतर कम होता है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, डैश वह सूक्ष्माणु है जिसके पास कोई विद्युत आवेश नहीं होता है। तो कोई विद्युत आवेश नहीं होता है तो ये न्यूट्रॉन में कोई विद्युत आवेश नहीं होता है। पीएच स्केल की सीमा डैश होती है। तो पीएच स्केल की सीमा जीरो से लेकर चौदह के बीच होती है। जीरो से लेकर चौदह के बीच होती है, ऐसे होती है पीएच स्केल। यहाँ जीरो है, एक दो तीन ऐसे यहाँ सात होगा और सात से यहाँ फिर चौदह आएगा। तो जीरो से सात के बीच को जो जो भी पीएच मान होता है जीरो से सात के बीच में वो अम्लीय होते हैं और सात से चौदह के बीच जो होते हैं वो क्षारीय होते हैं और जिसका पीएच मान सात होगा वह उदासीन होंगे। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, किसी पदार्थ के एक मोल का द्रव्यमान ग्राम में क्या कहलाता है? किसी पदार्थ के एक मोल का द्रव्यमान ग्राम में क्या कहलाता है? तो उसका सही जवाब हो जाएगा आणविक द्रव्यमान। इलेक्ट्रॉन को प्राप्त करने की प्रक्रिया को डैश कहते हैं। इलेक्ट्रॉन को प्राप्त करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा अपचयन प्रक्रिया कहते हैं। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन के द्वारा किया गया था। मृदा निम्नलिखित में से किसका एक उदाहरण है? मृदा उदाहरण है विषमांगी मिश्रण का। एक परमाणु डैश होता है। एक परमाणु एक तत्व का सबसे छोटा अविभाज्य कण जो एक रासायनिक परिवर्तन में भाग ले सकता है।
निम्नलिखित में से कौन ऊर्ध्वपातन का उदाहरण है? ऑप्शन है सूखी बर्फ, कपूर बर्फ। तो इसका सही जवाब हो जाएगा केवल एक और दो दोनों, यानी सूखी बर्फ और कपूर ऊर्ध्वपातन का एक उदाहरण है। एक हाइड्रोजन परमाणु का द्रव्यमान एक इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान का कितना गुना होता है? तो ये होता है अठारह सौ सैंतीस गुना। एक हाइड्रोजन परमाणु का द्रव्यमान एक इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान का अठारह सौ सैंतीस गुना होता है। निम्नलिखित में से कौन धन आवेशित नहीं है? तो धन आवेशित नहीं है, ऑप्शन है अल्फा कण, प्रोटॉन, हीलियम नाभिक या इलेक्ट्रॉन। तो इसका सही जवाब हो जाएगा प्रोटॉन। प्रोटॉन धन आवेशित कण नहीं है। 36 ग्राम जल में कितने मोल उपस्थित होते हैं? 36 ग्राम जल में दो मोल उपस्थित होते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने कौन से कणों को सोने की पन्नी पर टकराया था? तो सोने की पन्नी पर टकराया गया था अल्फा कणों को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा द्रव का ठोस में कोलाइडल विलयन का उदाहरण है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा पनीर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? तो कौन से कथन सही हो जाएगा? ऑप्शन है पहला, आयनिक यौगिकों के गलनांक तथा क्वथनांक उच्च होते हैं। कार्बनिक यौगिकों यौगिक अच्छे विद्युत चालक नहीं होते हैं, या कार्बनिक यौगिकों के गलनांक तथा क्वथनांक निम्न होते हैं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सभी कथन सही हो जाएगा। आयनिक यौगिकों के गलनांक तथा क्वथनांक उच्च होते हैं, सही है। कार्बन कार्बनिक यौगिक अच्छे विद्युत चालक नहीं होते हैं, यह भी सही है। कार्बनिक यौगिकों का गलनांक तथा क्वथनांक निम्न होते हैं, यह भी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अष्टक नियम के अपवाद को दर्शाता है? अष्टक नियम के अपवाद को दर्शाता है बोरोन। निम्नलिखित में से कौन सा एक विजातीय मिश्रण है? विजातीय मिश्रण है निलंबन। किसी उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होता है? किसी उदासीन विलयन का पीएच मान होता है सात। निम्नलिखित में से किसको किसी तत्व के उस सूक्ष्मतम कण के रूप में परिभाषित कर सकते हैं जो स्वतंत्र रूप से अस्तित्व में रह सकता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा अणु। क्वेश्चन नंबर चौवन है, परमाणु त्रिज्या को व्यक्त करने के लिए सबसे उपयुक्त इकाई कौन सी है? परमाणु त्रिज्या को व्यक्त करने के लिए सबसे उपयुक्त इकाई है फर्मी। निम्नलिखित में से कौन ऊर्ध्वपातन का उदाहरण है? ऊर्ध्वपातन का उदाहरण है कौन? ऑप्शन है सूखी बर्फ, कपूर या बर्फ। ऑफ क्वेश्चन रिपीट हो गया, तो इसका सही जवाब हो जाएगा एक और दो दोनों, यानी सूखी बर्फ और कपूर दोनों ऊर्ध्वपातन का उदाहरण है। निम्नलिखित में से सबसे कम गलनांक किसका होता है? ऑप्शन है कार्बन, चांदी, पारा या सोना। तो इसका सही, सही जवाब हो जाएगा पारा का गलनांक सबसे कम होता है। ये कैमरे के दाब पर द्रव अवस्था में पाया जाता है। परमाणु संख्या को किस वर्णाक्षर द्वारा दर्शाया जाता है? परमाणु संख्या को किससे दर्शाया जाता है? सही जवाब हो जाएगा जेड। प्रोटॉन को पी से, इलेक्ट्रॉन को ई से, परमाणु संख्या को जेड से और परमाणु द्रव्यमान को ए से निरूपित किया जाता है। अगला प्रश्न है, धनायन कैसे बनते हैं? धन आयन कैसे बनते हैं? तो इलेक्ट्रॉनों के निष्कासन से धन आयन बनते हैं। परमाणु के नाभिकी यानी केंद्रक के घटक क्या हैं? तो परमाणु के नाभिक में कौन-कौन पाए जाते हैं? तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों हो जाएगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ऋण आयन कैसे बनते हैं? तो ऋण आयन बनते हैं इलेक्ट्रॉन के संयोजन से। निम्नलिखित में से कौन सा एक मिश्रण नहीं है? ऑप्शन है दूध, नींबू पानी, बर्फ या मिट्टी। निम्नलिखित में से कौन सा एक मिश्रण नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बर्फ मिश्रण नहीं है। अगला प्रश्न है, सोडा पानी का पीएच मान डैश है। सोडा पानी का पीएच मान होता है सात से कम, सात से कम होता है। निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति दूध से मक्खन यानी क्रीम निकालने में सहायक है? ऑप्शन है आसवन, केंद्रापसारण, क्रोमेटोग्राफी या ऊर्ध्वपातन। तो इसका सही जवाब हो जाएगा केंद्रापसारण। किसी भी यौगिक में तत्व सदैव एक निश्चित डैश के अनुपात में विद्यमान होते हैं। ऑप्शन है द्रव्यमान, आयतन, आकार या विकल्प में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा द्रव्यमान। किसी भी यौगिक में तत्व सदैव एक निश्चित द्रव्यमान के अनुपात में विद्यमान होते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर पैंसठ, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही हैं? ऑप्शन है, कथन है अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं तथा H प्लस आयन देते हैं। अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं तथा ओ एच माइनस आयन देते हैं। और तीसरा है क्षार स्वाद में कड़वे होते हैं तथा ओ एच माइनस आयन देते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा केवल एक और तीन सही है।
अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं और H प्लस आयन देते हैं, ये सही है। और उसके बाद तीन सही है, क्षार स्वाद में कड़वे होते हैं और ओ एच माइनस आयन देते हैं। अगला प्रश्न है, क्वेश्चन है, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार कौन सा या कौन से कथन सही है या सही हैं? कथन है सभी द्रव छोटे-छोटे कणों में निर्मित होते हैं। दूसरा कथन है भिन्न-भिन्न तत्वों के परमाणुओं के द्रव्यमान एवं रासायनिक गुणधर्म भिन्न-भिन्न होते हैं। कथन तीन है किसी भी यौगिक में परमाणुओं की सापेक्ष संख्या अनिश्चित होती है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा एक और दो दोनों, यानी सभी द्रव्य छोटे-छोटे कणों से निर्मित होते हैं। और दूसरा है भिन्न-भिन्न तत्वों के परमाणुओं के द्रव्यमान एवं रासायनिक गुणधर्म भिन्न-भिन्न होता है। तीसरा गलत है। अगला प्रश्न है एक संयोजक अभिक्रिया में डैश हो सकते हैं। एक संयोजक अभिक्रिया में क्या-क्या हो सकते हैं? कहाँ था? एक सहसंयोजक अभिक्रिया में क्या-क्या हो सकते हैं? कथन है दो या दो से अधिक अधि अभिकारक, दो या दो से अधिक उत्पाद या केवल एक उत्पाद। तो इसका सही जवाब हो जाएगा एक और तीन दोनों, दो या दो से अधिक अभि अभिभारक हो सकते हैं और केवल एक उत्पाद होते हैं। अगला प्रश्न है, अम्ल के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही हैं? ऑप्शन है वे लाल लिटमस को नीला कर देते हैं, वे नीले लिटमस को लाल कर देते हैं, उनका पीएच मान सात से कम होता है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा केवल दो और तीन सही है, यानी कि वह नीला लिटमस को लाल कर देते हैं और उनका पीएच मान सात से कम होता है। अगला प्रश्न है, पदार्थ के परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? पदार्थ के परमाणु सिद्धांत को किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा डाल्टन। अगला प्रश्न है, किसी तत्व की संयोजकता निम्नलिखित में से किस पर निर्भर करती है? तत्व की संयोजकता किस पर निर्भर करती है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा, पहले कथन देखते हैं, त्यागे जाने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या पर, ग्रहण किए जाने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर या साझा किए जाने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर। तो यानी तीनों सही है, तीनों पर निर्भर करता है, यानी त्यागे जाने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर किसी तत्व की संयोजकता निर्भर करती है। उसके बाद ग्रहण किए जाने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर भी निर्भर करती है और साझा किए जाने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर भी निर्भर करता है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, समस्थानिकों में डैश। कथन है समान भौतिक गुण तथा भिन्न रासायनिक गुण होते हैं, भिन्न भौतिक गुण होते हैं या समान रासायनिक गुण होते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा केवल दो और तीन सही है, यानी कि वे भिन्न गुण वाले होते हैं समस्थानिक, और वे समान रासायनिक गुण होते हैं। भौतिक गुण भिन्न और रासायनिक गुण समान। अगला प्रश्न है, परमा समान परमाणु संख्या परंतु असमान द्रव्यमान संख्या वाले तत्व डैश कहलाते हैं। यह कहलाते हैं समस्थानिक, जिसमें परमाणु संख्या समान हो और द्रव्यमान संख्या भिन्न हो तो उसे कहा जाता है समस्थानिक। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, द्रव्यमान संख्या हमेशा डैश के बराबर होती है। द्रव्यमान संख्या बराबर होती है प्रोटोनों की संख्या तथा न्यूट्रॉनों की संख्या का योग के। अगला प्रश्न है, किसी तत्व का तुल्यांकी भार तथा संयोजकता का गुणनफल डैश के बराबर होता है। तो ये बराबर होता है परमाणु भार के बराबर। किसी तत्व का तुल्यांकी भार तथा संयोजकता का गुणनफल परमाणु भार के बराबर होता है। आगे है स्तंभ क के पदों को स्तंभ ख के पदों से मिलान कीजिए, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन की खोज किसके द्वारा किया गया था? थॉमसन। प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड और न्यूट्रॉन की खोज चैडविक। तो इसका सही जवाब हो जाएगा एक का दो, दो का एक और तीन का तीन, ऑप्शन दो सही है। अगला प्रश्न है, सामान्य संयोजी आबंध वाले अणु। कथन है कि समान सही संयोजी आबंध वाले अणु के क्वथनांक एवं गलनांक आयनिक आबंध वाले अणुओं की तुलना में उच्च होते हैं। दूसरा है विद्युत के कुचालक होते हैं और तीसरा होता है कि अणु के अंतरा अणुक बल कमजोर होते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन तीन, यानी दो और तीन सही है, जबकि एक गलत है, यानी कि विद्युत के कुचालक होते हैं समानता सहसंयोजी आबंध वाले अणु, और उसके बाद सहसंयोजी बंध वाले अणु के अंतरा अणुक बल कमजोर होते हैं। अगला प्रश्न है, प्रोटॉन पर आवेश डैश पर आवेश के बराबर है। प्रोटॉन पर आवेश डैश के आवेश के बराबर है, तो उसका सही जवाब हो जाएगा पॉजिट्रॉन। अगला प्रश्न है, हीलियम परमाणु जब एक इलेक्ट्रॉन खोता है तो निम्नलिखित में से किसका निर्माण होता है? हीलियम परमाणु एक इलेक्ट्रॉन खोता है तो निर्माण होता है धनात्मक हीलियम आयन का। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर उनासी, एक तत्व के समस्थानिकों में डैश होते हैं या होती हैं। तो एक तत्व के समस्थानिकों में न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है। कक्षा एन दर्शाई गई कक्षा में उपस्थित अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या हो सकती है? अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो सकती है टू एन स्क्वायर।
तत्वों के परमाणु जिनकी द्रव्यमान संख्या तथा परमाणु संख्या का अंतर समान हो डैश कहलाते हैं। तो ये कहलाते हैं समन्यूट्रॉनिक। सबसे बाहरी कोश में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या क्या हो सकती है? सबसे बाहरी कोश में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या क्या हो सकती है? सही जवाब हो जाएगा आठ। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तिरासी, एक मिश्रण को अलग करने के महत्वपूर्ण तरीकों में से एक है। डैश एक मिश्रण को अलग करने के महत्वपूर्ण तरीकों में से एक है जिसमें मिश्रण को एक विलयन अथवा निलंबन को एक माध्यम से होकर गुजारा जाता है जिसके विभिन्न अवयव विभिन्न दरों पर गति करते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा वर्ण लेखन या क्रोमेटोग्राफी। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, सल्फ्यूरिक अम्ल का आणविक द्रव्यमान है। सल्फ्यूरिक अम्ल का आणविक द्रव्यमान होता है बिरासी दशमलव जीरो सात। किस गैस को उसकी ठोस अवस्था में शुष्क बर्फ भी कहा जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर छियासी, श्रृंखलन का गुण डैश में प्रबल होता है। श्रृंखलन का गुण किसमें प्रबल होता है? तो कार्बन में प्रबल होता है। तरल पदार्थ से गैस में परिवर्तन होने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तरल पदार्थ से गैस में परिवर्तन होने की प्रक्रिया को वाष्पीकरण कहा जाता है। डैश सभी परमाणुओं में पाए जाने वाले स्थिर नकारात्मक चार्ज होते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा इलेक्ट्रॉन्स। निम्नलिखित में से किस को एक विलयन के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है? विलयन के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है समुद्री जल को। अगला प्रश्न है, कौन सा रासायनिक सिद्धांत यह प्रतिपादित करता है कि CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड की घुलनशीलता बढ़ाने के लिए शीतल पेय और सोडा की बोतलों को उच्च दाब पर सील किया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा हेनरी का सिद्धांत। डैश दो या दो से अधिक घटकों को सजातीय मिश्रण है। दो या दो से अधिक घटकों के सजातीय मिश्रण है विलयन। अगला प्रश्न है, पहले इलेक्ट्रॉन कोश को कोश जो नाभिक के निकटतम होता है में कभी भी एन इलेक्ट्रॉनों से अधिक नहीं होते हैं, जहां एन डैश के बराबर होता है, एन बराबर होता है दो के बराबर। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तिरानवे, स्कैंडियम के कितने समस्थानिक होते हैं? स्कैंडियम के टोटल तेरह समस्थानिक होते हैं।
जर्कोनियम का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है? जर्कोनियम का परमाणु द्रव्यमान होता है इक्यानवे दशमलव दो दो। निम्नलिखित में से कौन सा बी संवाहक यानी ऊष्मारोधी नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा यशद यानी पारा। निम्नलिखित में से कौन सा धनायन यानी केटायन है? केटायन है अमोनियम, केटायन है प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। डैश के प्राकृतिक प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाले समस्थानिक हैं, तो ये हैं हाइड्रोजन के समस्थानिक। यदि किसी परमाणु के नाभिक के आकार की तुलना क्रिकेट की गेंद से की जाती है तो परमाणु की त्रिज्या लगभग कितने किलोमीटर के बराबर होगी? तो ये होगी पाँच किलोमीटर के बराबर। अगला प्रश्न है, आइंस्टीन का आइंस्टाइनियम तत्व का परमाणु क्रमांक क्या होता है? तो ये होता है निन्यानवे। ग्रीक मूल शब्द एस्टोन का अर्थ क्या है? ग्रीक मूल शब्द एस्टोन का अर्थ क्या है? तो सही जवाब हो जाएगा अंबर। क्वेश्चन नंबर 101, कैल्शियम बाइकार्बोनेट के एक अणु में हाइड्रोजन के कितने परमाणु होते हैं? तो हाइड्रोजन के कितने परमाणु हो जाएगा? तो ये शून्य परमाणु। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 102, एक विलयन और संबंधित विलय के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये चौथा कथन सही नहीं है, जबकि कौन सा सही है? तो विलय के कण प्रकाश की किरण का प्रकीर्णन नहीं करते हैं। विलयन को आब-, अबाधित रखने पर विलय के कण नीचे तल पर अवक्षेपित हो जाते हैं। विलय के कणों को नंगी आंखों से नहीं देखा जा सकता। अगला प्रश्न है, गैसों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो गैसों के बारे में कौन सा कथन है सही? तीसरा कथन सही है। गैस ना तो निश्चित आयतन होता है गैस में और ना ही निश्चित आकार होता है। गैस का न तो निश्चित आयतन और न ही निश्चित आकार होता है। निम्नलिखित में से कौन सा मान अम्लीय विलयन पीएच निरूपित करता है? अम्लीय विलयन पीएच निरूपित करता है दो। अगला प्रश्न है, अम्लीय पदार्थों का पीएच मान क्या होता है? अम्लीय पदार्थों का पीएच मान कितना होता है? सात से कम होता है। निम्नलिखित में से कौन से तत्व के लवण सबसे अधिक घुलनशील होते हैं? सबसे अधिक घुलनशील होते हैं सोडियम लवण के तत्व। तो इस वीडियो में इतना ही। अब फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग टाइप नंबर टू का अध्ययन करेंगे केमिस्ट्री के।
तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, क्योंकि जो ही दूसरा वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लगभग सात से आठ के बीच में वीडियो प्रत्येक दिन आती है, तो ये ये बात ध्यान रखिए। जितना सपोर्ट कीजिएगा उतना अधिक वीडियो आएगी। धन्यवाद, नमस्कार, वंदे मातरम।